नमस्कार बच्चों, इस वीडियो में हम बात करेंगे वैदिक मैथ के द्वारा किसी नंबर का cube हम दो सेकंड में कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 18 का cube. किसी नंबर का cube का मतलब सबसे पहले क्या होगा कि 18 को थ्री टाइम्स लिखेंगे और उसका निकालेंगे मल्टीप्लिकेशन, उसको हम क्या बोलेंगे, cube. सबसे पहले हम क्या करेंगे कि दोनों नंबर का रेशो निकालेंगे। नंबर कौन कौन से, वन और एट, वन रेशो एट। इसके बाद हम रेशो निकालने के बाद वन का करेंगे cube, वन का cube वन। इसके बाद इन दोनों को करेंगे मल्टीप्लाई एट, फिर करेंगे एट को एट से मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर, फिर सिक्सटी फोर को करेंगे एक बार फिर से एट से मल्टीप्लाई फाइव वन टू। इसके बाद हम क्या करेंगे, बीच में जो दो नंबर होंगे उसका डबल सिक्सटीन और वन ट्वेंटी एट दोनों को सेंटर में लिखेंगे। इसके बाद सभी को सम करेंगे। पहले के अंदर टू और जो कैरी होगा फिफ्टी वन, फिफ्टी वन लिखने के बाद इन सभी को सम करोगे और आपके पास आएगा थ्री और कैरी होगी, और कैरी कितनी होगी ट्वेंटी फोर। इसके बाद इनको प्लस करोगे तो आठ आएगा और कैरी होगी आपके पास फोर, फोर प्लस वन फाइव, तो ये आपका क्या होगा अठारह का cube. थोड़ा कॉम्प्लेक्स है लेकिन एक दो बार करोगे आप आसानी से कर पाओगे। एक ऐसा मोड़ करेंगे सिक्सटीन का cube. सबसे पहले दोनों नंबर का रेशो वन रेशो सिक्स, उसके बाद वन, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ, फिर एक बार फिर से टू वन सिक्स, सेंटर के दोनों नंबर का डबल, फिर आप इन सबको प्लस करोगे, प्लस करने के बाद ट्वेंटी वन कैरी होगा और आप इनको प्लस करोगे तो नाइन, इसके बाद कैरी होगा आपके पास ट्वेल्व और प्लस करने के बाद जीरो और कैरी आपके पास होगा थ्री, तो ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। इस तरह से आप cube निकाल सकते हो। इसके बाद एक से मोड़ करेंगे। फॉर एग्जांपल आपके पास नंबर है टू फोर का cube, टू फोर का cube. सबसे पहले दोनों नंबर का ratio two ratio four. Twenty four का cube करने के लिए सबसे पहले टू रेशो फोर, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू का cube कितना होगा एट, और लास्ट में हम लिखेंगे फोर का cube कितना होगा वो सिक्सटी फोर। आप इस मेथड से भी कर सकते हो। सबसे पहले दोनों का cube, इसके बाद आप क्या करोगे, टू का डबल फोर और फोर को फोर से करेंगे मल्टीप्लाई, कितना आएगा sixteen, sixteen into three forty eight, forty eight. इसके बाद करेंगे अब चार का डबल सोलह, सोलह को तो करेंगे दो से मल्टीप्लाई थर्टी टू, बत्तीस, बत्तीस को करेंगे अब तीन से नाइन्टी सिक्स। इसके बाद आप प्लस करोगे सभी को फोर, फोर आएगा। उसके बाद ninety six plus six one zero two, ten carry, इसके अंदर दस प्लस करोगे फाइव कैरी, तो ये आपका क्या होगा आंसर होगा। एक सम और करेंगे, देखिए ट्वेंटी फोर के बाद हम करेंगे ट्वेंटी सेवन का cube. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दोनों को रेशो में लिखेंगे टू रेशो सेवन, दो का cube आठ, सात का cube थ्री फोर्टी थ्री। सबसे पहले टू का स्क्वायर फोर, चार को सात से अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना तीन कितना होगा एट्टी फोर। इसके बाद हम क्या करेंगे, सात का square plus into M sorry सात का square into two into three, तो कितना आएगा फोर्टी नाइन इंटू सिक्स, तो आंसर आएगा two nine four, two nine four. Plus करेंगे लास्ट में three, thirty four carry, eight thirty two carry, six ग्यारह कैरी, तो आपके पास आंसर आएगा वन नाइन सिक्स एट थ्री। इसके बाद हम ऐसे नंबर की cube की बात करेंगे जिसके अंदर दोनों नंबर सेम हो। फॉर एग्जांपल थर्टी थ्री का cube, सबसे पहले थ्री रेशो थ्री कितना आएगा डिवाइड करके वन रेशो वन, तो सबसे पहले थ्री का स्क्वायर cube करेंगे। थ्री का cube कितना होगा वो ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन को आप लिखोगे फोर टाइम्स, बीच वाले का करोगे डबल, फिर करोगे आप plus seven two carry, plus करोगे इनको तो थ्री आठ कैरी, प्लस करोगे नाइन और आठ कैरी, प्लस करोगे थर्टी फाइव। इस तरह से आप cube निकाल सकते हो। एक सम और देखिए, फिफ्टी फाइव का cube, दोनों को लिखोगे फाइव रेशो फाइव, कितना आएगा वन रेशो वन। पाँच का cube आप लिखोगे फोर टाइम्स, सेंटर के दोनों का करोगे डबल, उसके बाद आप करोगे प्लस बारह कैरी, इसके बाद आंसर कितना आएगा सेवन, और कैरी कितनी आएगी हमारे पास जो कैरी होगी थर्टी एट, प्लस करेंगे थ्री और कैरी होगी अपने पास फोर्टी वन, फिर से प्लस करेंगे वन डबल सिक्स, ये आपका क्या होगा आंसर होगा। दो से तीन बार करोगे तो आपके लिए भी आसान होगा। इसके बाद हम बात करेंगे ऐसे नंबर के cube की जो हंड्रेड से ऊपर होंगे। फॉर एग्जांपल वन जीरो सिक्स का cube. इसके लिए, इसके लिए आप क्या करोगे, step number one, step number one, ये हंड्रेड से कितना ऊपर सिक्स, तो आप क्या करोगे इसका डबल करके इसमें प्लस करोगे, one zero six plus twelve is equal to one one eight. इसके बाद स्टेप नंबर टू में आप क्या करोगे, लास्ट के दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करोगे सिक्स के साथ, तो आपके पास आंसर आएगा one zero eight. Step number three, इस सिक्स का आप करोगे cube, तो आंसर आएगा टू वन सिक्स। इसके बाद आप सभी नंबर को एक साथ लिखोगे one one eight, one zero eight, two one six. तो सबसे पहले वन सिक्स और two carry, two carry, zero one one carry, nine one one, आपका क्या होगा आंसर होगा। एक सम और देखिए, वन जीरो फोर का cube. सबसे पहले चार का डबल करके हम प्लस कर देंगे किसके अंदर, 104 के अंदर, 112। इसके बाद इस 12 को मल्टीप्लाई करोगे आप, आप 4 के साथ, 48। इसके बाद 4 का cube कितना होगा, 64। सबको लिखेंगे एक साथ, 112, 48, 64। इस नंबर के अंदर कोई कैरी होगी? कोई भी कैरी नहीं होगी, तो ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। इस तरह से आप आसानी से cube निकाल सकते हो। इसके बाद हम ऐसे नंबर की बात करेंगे जो 1000 के पास होगा। मान लीजिए वन डबल जीरो टू का cube, तो इसके लिए सबसे पहले 2 का डबल कितना होगा, 4, इसमें प्लस करेंगे 1006। इसके बाद इस 6 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ तो 12। इसके बाद 2 का करेंगे cube, कितना आएगा, 8। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हो 1 0 0 6 0 1 2 0 0 8। तो इस तरह से आप किसी भी नंबर का cube निकाल सकते हो। इसके बाद ऐसे नंबर की बात करेंगे जो 100 से क्या होंगे, कम होंगे। 94 का cube, 94 100 से कितना कम, 6। तो पहले स्टेप के अंदर इसका डबल कितना होगा, 12, और 94 में से इसको कम करेंगे तो 82। इसके बाद 82 100 से कितना कम होगा ये, 18। तो इस 18 को, इस 18 को हम मल्टीप्लाई करेंगे विद 6, तो 108। लास्ट में हम क्या करेंगे, 6 का करेंगे cube, तो कितना आएगा वो 216। याद रखना वो कैसे आएगा, नेगेटिव आएगा। तो इसको लिखेंगे हम एक साथ 82, 108 और 216। सबसे पहले कैरी को करेंगे ट्रांसफ़र, तो इसको नेगेटिव 2 को इधर लेकर आएंगे तो आएगा 106 और 1 को ट्रांसफ़र फिर करेंगे तो 83। तो ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। इसके बाद इस नेगेटिव 16 को प्लस में बदलने के लिए इसको 100 में से कम करेंगे, 100 में से कम करेंगे, तो आपके पास आंसर आएगा 4 8, इसमें से ये कम होगा 0 3 8। ये आपका क्या होगा, आंसर होगा।
अगर हम इस सम को बिना स्टेप के करें, देखिए 97 का cube कितना कम, थ्री, थ्री का करेंगे डबल और इसी में से कम, थ्री का डबल कितना होगा सिक्स, नाइन्टी वन में से सिक्स गए नाइन्टी वन, पहला स्टेप पूरा। उसके बाद नंबर दो, नाइन्टी वन, नाइन्टी वन हंड्रेड से कितना कम नौ, और ये कितना कम थ्री, नाइन इंटू थ्री ट्वेंटी सेवन। इसके बाद थ्री का cube कितना होगा वो ट्वेंटी सेवन नेगेटिव का, कोई भी कैरी ट्रांसफ़र नहीं होगी। इसके बाद इसको प्लस का बदलने के लिए सौ में से कम करेंगे, कितना आएगा सिक्स सेवेंटी थ्री, और एक इसमें से कम होगा, और ये आपका क्या होगा आंसर होगा। आसानी से आप कर सकते हो, दो से तीन बार करोगे तो। एक सम और करेंगे जल्दी जल्दी। नाइन्टी सिक्स का cube, सबसे पहले चार का डबल आठ, और नाइन्टी सिक्स में से आठ गए, कितना होगा एटी एट सबसे पहले। उसके बाद एटी एट हंड्रेड से कितना कम ट्वेल्व, और ये कितना कम फोर, कितना आएगा फोर्टी एट, बारह गुना चार फोर्टी एट। इसके बाद हम क्या करेंगे, चार का cube सिक्सटी फोर। इसके बाद नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलने के लिए एटी एट फोर सेवन और हंड्रेड में से सिक्सटी फोर गए थर्टी सिक्स। तो इस तरह से आप नंबर का cube निकाल सकते हो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।